हेलो फ्रेंड्स, आप सबको Indie streetkitchen में मैं अनुराधा आप लोग का स्वागत करती हूँ। आज हम बना रहे हैं ramzan special, बहुत ही हेल्दी और टेस्टी और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बनके रेडी हो जाने वाली हम बना रहे हैं egg pakoda. तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, हमने एक बाउल में पानी गैस पे चढ़ा दी, इसमें बॉयल आ गया। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड कर दिए हैं। अब हम इसमें एग को ऐड कर देंगे।
Giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
तो देखिए, हमने चार एग को ले लिए हैं। अब इसको हम कवर करके फाइव मिनट तक इसको हम पका लेंगे।
Appetite. Don't leave me here high and dry.
तो देखिए, फाइव मिनट बाद इसको हम छील के अलग कर लिए हैं और एक एग टूट गया था फ्रेंड्स। अब इसमें देखिए एक बाउल लिए, इसमें हम दो प्याज हम इस तरह से चॉपर करके लिए हैं और इसमें जाएगा खड़ा जीरा हाफ स्पून और ये अजवाइन क्रश करके हम एक चम्मच ऐड किए हैं, इसे बहुत अच्छा फ्लेवर आता। और ये हाफ स्पून हमने जीरा पाउडर, वन फोर्थ स्पून हमने गोलकी पाउडर ऐड कर दिए और टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर देंगे नमक और कलर के लिए थोड़ा सा हल्दी यूज करेंगे। और ये हमने दो सौ ग्राम हमने बेसन लिए हैं। अब ये सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ये सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
But I don't wanna jinx it, baby. Let's not get.
तो अब इसको हम हैंड से ही इसको अच्छे से मिक्स करके थोड़ा थोड़ा हम पानी ऐड करके इसको इस तरह से हम डो की तरह बनाएंगे। इसका हमको घोल नहीं बनाना है फ्रेंड, बस हम थोड़ा थोड़ा ही पानी ऐड करेंगे। अगर एक बार ज़्यादा ऐड कर देते हैं तो बिल्कुल पतला हो जाएगा। तो अगर पतला हो जाता है तो थोड़ा सा एक दो चम्मच आप बेसन यहाँ पे और ऐड कर सकते हैं। तो देखिए, हमको इस तरह से बनाना है जिस तरह से आप pakoda बनाते हैं। अब यहाँ पे एक चम्मच हम भर के मिर्ची पाउडर ऐड कर दिए हैं। अब चाहें तो हरा मिर्ची का भी यूज कर सकते हैं। अब देखिए, इस तरह से हम छोटा सा मिश्रण लेंगे और इस तरह से हम फैला लेंगे और इसके ऊपर हम एक एग को रखेंगे और इस तरह से कवर कर देंगे। आप चाहे तो एग को थोड़ा थोड़ा क्रश कर देंगे तो क्या होगा, जल्दी से बेटर चिपक जाएगा इस पे। तो इस तरह से हम राउंड राउंड घुमा देंगे। तो देखिए कितने परफेक्ट शेप आ गए हैं। अब इसको हम साइड में एक प्लेट में रख लेते हैं और दूसरा भी इसी तरीके से हम बना लेंगे।
और इसी तरह से हम कवर कर लेंगे। ये बहुत ही बनने के बाद बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। तो देखिए कितना इजीली से ये हो गया है। इस तरह से थोड़ा थोड़ा हम हल्का प्रेस करके इसको हम दबा देंगे। और इधर देखिए हमने गैस पे पैन को चढ़ा लिए हैं और तेल भी गर्म हो गया है, तो चेक कर लेते हैं। तो देखिए हम थोड़ा सा मिश्रण ऐड करके चेक कर लेते हैं। देखिए तेल बिल्कुल परफेक्ट गर्म है, जैसे ही डाले वैसे ऊपर आ गया। ये देखिए हमने ब्रेड क्रम लिए हैं, इसके ऊपर हम लगा देंगे ताकि जो egg pakoda है काफ़ी क्रिस्पी बनेगा। अगर ब्रेड क्रम नहीं लगाना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, इसको स्किप भी कर सकते हैं, पर इससे क्रिस्पी बहुत बनता है। और इस तरह से हाथों में लेके हम दबा देंगे ताकि हमारा जो ब्रेड क्रम है वो निकले नहीं। ऐसे क्या होता है जब आप फ्राई करिएगा तो तेल में निकल जाता है फ्रेंड। तो हम इसको अब ऐड कर देंगे। अब फ्लेम को हम यहाँ पे लो ही रखेंगे, लो टू मीडियम, नहीं तो क्या होगा अगर हाई फ्लेम रहेगा तो pakoda जल जाएगा अंदर से और बाहर से, और अंदर से ये बिल्कुल कच्चा रह जाएगा। तो हम यहाँ पे क्या फ्लेम को हम लो ही रखेंगे और इसी तरीके से हम सारे pakoda को ऐड कर लेंगे ब्रेड क्रम लगा के। इसको हम बिल्कुल हल्के हाथों से छेड़ेंगे। तो देखिए बहुत सावधानी से इसको हम पलट लेंगे। देखिए कितने अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं और इसको भी हम पलट लेते हैं।
Baby, you give me ice.
एक बार भर के बिल्कुल ऐड नहीं करिएगा।
You're giving me wind and rain.
तो इसको भी हम हल्के हाथों से पलट लेते हैं। इसी तरह से पलटते पलटते सारे को हम बना लेंगे।
Me midnight.
तो है ना कितना इजी इसको बनाना।
Don't leave me here.
अगर चैनल पे पहली बार आए हैं फ्रेंड तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। नीचे में बेल आइकन दिया हुआ है तो लगे हाथ उसको भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं जब कोई वीडियो डालूंगी तो नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचेगा फ्रेंड। तो अब देखिए ये बिल्कुल रेडी हो गया। तो अब हम क्या करेंगे, इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे टिश्यू पेपर पे। तो इसमें जो भी एक्सेस ऑयल होगा ये ऑब्जर्व कर लेगा।
Baby, you give me ice and You're giving me wind and rain.
तो देखिए हम सभी को निकाल लिए हैं। अब आपको हम इसको सर्व करके दिखाते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स हम आपको कट करके दिखा रहे हैं ये कितना क्रिस्पी बना है।
And dry. Oh,
तो देखिए हम आपको दिखाते हैं चाकू से कट करके, देखिए कितना क्रिस्पी है। तो इसको हम कट कर लेते हैं।
but I don't wanna miss you, baby.
ये बहुत ही सॉफ्ट बनता है फ्रेंड्स अंदर से और बाहर से बिल्कुल क्रिस्पी रहेगा। देखिए वाह, कितना यम्मी और परफेक्ट बने हैं। आप इसी तरीके से आप बना सकते हैं फ्रेंड्स। तो हम सारे एक को कट कर लेंगे और आपको हम सर्विंग बाउल में सर्व करके दिखाते हैं। देखिए कितने टिमटिम और टेस्टी दिख रहे हैं।
You give me ice and
तो आप इस रमज़ान इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए।
wind and rain. You're some kind of butterfly.
ये बहुत हेल्दी भी है और इजी भी है। और इसको हम चटनी के साथ सर्व किए। अगर ये चटनी आप बनाना चाहते हैं तो हम लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ से जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। ये स्पेशल चटनी खट्टी वाली बनाए हैं फ्रेंड्स।
You're channeling wind and rain.
तो देखिए कितना कम इंग्रेडिएंट्स में बनके बिल्कुल तैयार हो गया। हमारे पास ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स का ज़रूरत भी नहीं है इसको बनाने के लिए, और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। तो I hope आज का आपको वीडियो अच्छा लगा फ्रेंड्स। तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा फ्रेंड फैमिली में। और चैनल पे पहली बार आए हैं तो एक बार फिर से बोलती हूँ, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक thanks for watching, bye bye friends.